एलो गय्स, वेकम तो मैं चैनल देशी गरल इन यूयस तो गैस आज मैं आपको लेके जा रहे हूँ यूयस के मॉल में यह अच्छिली मैं शॉपिंग करने जा रहे हूं मैं इंडिया जा रहे हूं तो इसलिए मैं शॉपिंग करने जा रही हूँ इसे में शॉपिंग कर चुकी है बट कुछ छोटी मोटी शॉपिंग और करनी है तो मैंने सुच आप लगों को लेके चलती हूँ और मॉल दिखाते हैं यहां पर किस टैप के मॉल होते हैं क्या-क्या मिलता है यहां पर सब्सक्राइब लेकिनों इतना डिफ्रेंट नहीं होगा बट तब भी आईए मेरे साथ चलते हैं और शॉपिंग करते हैं और यहां का फूट को भी मैं दिखाओंगी क्यों पर खानी पीने के क्या-क्या आप्शिंस हैं तो बहुत मज़े आने वाले हैं तो चलते हैं तिक सकत मॉल है पर यह काफी अच्छा मॉल है फॉर शॉपिंग मतलब यहां पर ज्यादा हाई ब्रैंड नी है एक मीडियम ब्रैंड है और आप आराम से अपने एकॉर्डिंग लिए अपने बजट के साब से शॉपिंग कर सकते हैं जो प्रॉपर यह जिमी चू और लेवल है उनका एक अलग मॉल है तो इसलिए अगर मुझे जब नॉमली शॉपिंग करनी होती है तो मैं यहीं पर आती हूँ आप देख सकते हैं पर स्नैक्स शॉप फगर अभी है और यह आइस्क्रीम वेंडिंग मशीन है और यह मसाज चेर्स बना रहे हैं जिसे फाइड डॉलर में आप अराम से एक घंटा अराम से रिलाक्स कर सकते हैं और यह अलग से एक शॉप भी है मसाज के लिए पर अब ठक जाएंगे इतना लंबा मॉल है चल चल के बच्चों के यहां पर है तो वह मैं शायद आपको इतना सब नहीं दिखा पाऊंगी यहां पर देख सकते हैं मैक्सिकन स्टाइल अफ फूट्स हैं यह जो फूट्स को क्रश करकी लोग सेल कर रहे हैं इसमें बहुत खटा मिठा डाल के थोड़ा कुछ इंडिन टेस्ट आता है यहां पर मिल रहे हैं जो कि बहुत फेमस होते हैं अपर होट डॉग प्रेट्जल जा रही हूं अपनी सिस्टर की मैरिज के लिए तो मैं थोड़ा सा गाउन वगरा देखना चाह रहे हूं यह हैं मेरी फेवरेट गाउन शॉप यहां पर हर कलर के गाउन्स मिलते हैं विद ट्राइड जो इनके यहां पर पहनते हैं इनों वाइट कलर के बड़ ऑविसली हमें वो नहीं चाहिए बट अगर आपको कलर फुल गाउन्स खरीदने आए तो यह शॉप बेस्ट है यहां के जो रेट्स हैं वो भी काफी अच्छे हैं अब मैं आपको दिखाती हूं यहां पर जो गाउन है 399 डॉलर का यानी 400 डॉलर और यह आपको कॉस्ट कर रहा है 229 डॉलर में बहुत अच्छी क्वालिटी है बहुत ही स्मार्ट गाउन है और यह गाउन भी बहुत लाइट वेट है आपको कॉस्ट करेगा 419 डॉलर का अच्छी यह गाउन्स काफी लॉंग होते हैं यह पार्टिवे गाउन्स होते हैं तो अगर आपकी हाइट छोटी है तो आपको हील्स जरू डालनी पड़ेगी और यहां पर फिटिंग बिटिं कि यह 259 डॉलर का है मैं जस्ट चेक कर रही हूं मुझे नहीं लगते कि मैं इंडिया में लेके जा पाऊंगी यह 400 सम्थिंग डॉलर का है बहुत ही लाइट वेट है इंडिया सही खरीदूंगी गाउन्स इन्डिया में फिटिंग विटिंग अराम से हो जाती है वर जस्ट तफरी करने के लिए अच्छा है मुझे बहुत अच्छी लगती है शौप यह देख सकते हैं 239 डॉलर की लव दिस शौप मैं जब भी यहां आती हूं तो यहां पर जरूर करती हूं कि इतने ब्यूटिफल कलर्स हैं यहां पर और यहां पर बहुत अच्छे से अरेंज किया ब्लू को एक साथ रखा हूँ है तो इस लुक वेरी ऑसम और नौट अट अब और भी चीज़ें वहां आपको आगे दिखाऊंगी तो मैं आपको इन दिखाते हूं कि कितनी बड़ी शौप है यह और कितने सारे गांज हैं बहुत सारे ऑप्शन जाने का मुझा नहीं मिल र अब मैं इनके ब्राइडल सेक्शन में आपको लेकर आई हूँ तो आप यहां पर देख रहे हैं कितने ब्यूटिफुल गांज है वाइड गांज है यह यह नो यहां पर भी जो गांज के रेट हैं यह काफी अफ़ेडिबल रेट से लाइक अब देख सकते हैं थाउजन डॉलर के है 6.99 यानि 700 डॉलर का है तो आपको गांज के साथ ब्यूटिफुल यह सांडल्स मिल जाएंगे कलर्फुल सैंडल्स पी हैं यहां पर और यह नो इस वांट लिग फिल्वर गोल्ड बीज फ्लाइक ब्राइडल बैग्स भी मिल जाएंगे छोटी शोटी शोटी लाइके आप अप साथ मी लेके चल सकते हैं हर कलर में है और रेट भी रादा कॉसली नहीं है अराउंड 40 दॉलर है तो मिले यहां पर प्रॉपर आपको मैरेज की शॉपिंग करने के लिए सारा समान मिल जाएग लाइक रेड क्रीम सिल्वर अबरतें तब चलते हैं दूसरी शॉप्स में तो गाइस हम युनिकलो जा रहे हैं क्योंकि बहुत फेमस ब्राइड है जैकेट्स के लिए हम यह अपने फादे लोग के लिए लेनी है तो मैं आपको दिखाते हूँ तो गैस युनिकलो एक जैप बहुत अच्छी होती है बिकास इंडिया में थन्ड नहीं होती है तो यहां पर जो लाइट वेट जैकेट होती है वह इनफ होती है आमली उनिकली की जैकेट सबको एराउंड 80 डॉलर यूनो एंड 70 डॉलर में मिल जाती है बर यह जो हम जैकेट देख रहे हैं यह थोड़ी है तो यह आपको 150 डॉलर की मिलेगी तो विट टेक्स ही थोड़ी ज्यादा पड़ जाती है तो यह जैकेट हमें काफी अच्छी लग हाफ जैकेट मिलती है यह जैकेट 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 मिलती है और तेरे के रेट मैशन है तो मुझे वह ब्लैक जैकेट पसंद है अपने फादेनों को तो मैं पही खरीद रही हो ओके गाइस हमने दो जैकेट खरीदी जिसकी कोस्ट पड़ी हमें 207 डॉलर एक मेरी छ अब तो में पहीं बढ़ाइटी है फूड्स की नॉमली यह पर फास्ट फूडी मिलेगा आपको जोपी पर हर कंट्री का फास्ट फूड होता है अमेरिका की यह खास्यात है यह मंगोलियन है इसका मैं अलग से वीलोग बनाओंगी मुझे बहुत पसंद है बट यह अब यह पस टाइम नहीं है इस चीज के लिए तो यह बर्गर्स बर्गर किंग तो आपको पता ही होगा और बर्गर के और भी ब्रांड्स है और यह सब यह नो सब्वे तो पता ही है इंडिया में भी है बट यह तोड़ी से डिफरेंट चीजें मिलती है वह मैं अपका भी बात में यह में को कफे इंटरस्टिंग लगता भी लविंग हट अगर आपको चाइनीस और लाइक यह नो वितनने मीज खाना बहुत पसंद अगर यह नो शारा वेगन होता है यह वेजितीरियन बेस्ट विन उन ने सारे सेम एंटम्स वेजितीरियन बेस्ट बना रख है तो अगर वेजिटेरेन है तो आपके लिए बहुत अच्छा ओप्शन है लविंगफ लॉविन गवार्ट है चाइनीज है और यहां पर चिकन के सारे स्नाक्स है यह तरीके से अब देख सकते हैं गृटिट है सब तुछ और यह पिजा के options हैं कई सारे पिजा हैं यहाँ पे और यह थाई है थाई में एक प्लांटो फू होता है वेजीज होती है बीन्स होते हैं ऐसे प्लैटर टाइप में मलते हैं यह यह भी थाई का एक basically fast food है और अब हम मैं जो ले रही हूँ वो सर को जापान करके है जापान का यह मतलब fast food है और इसमें जो हम ले रहे हैं वो shrimp ले रहे हैं यह राइस के उपर shrimp देते हैं तो वो फ्रेश बनाते हैं और वही मैं ले रही हूँ आप तो इंडिया में भी सब ब्रैंड आपको दिख जाएंगे तो हमें आपको दिखा रहे हूं थोड़ा सा ओवर्वीव दे रहे हूं यह बैग्स वगरा है हैं शूज हैं सैंडल्स हैं यह एराउंड आपको 24 डॉलर 29 डॉलर की कॉस्ट करती है वैसे हाई ब्रैंड्स हैंलेll फा यमाईक्ल कोोस उसके बैग वगरा अभी में अनदर नहीं जा रहे हूं बिकास अंदर नहीं है वीडियो बनानों और यह कोज के यह माईकल कोस के बैग जै और इन कोच के भी यहीं पर यह कोच के बैग्स हैं actually and yes now मिले को अपने सैंडल्स लेने स्केचर से तो अपने स्केचर में जा के अपने सैंडल्स लेती हूं इंडिया के लिए तो मैंने यह सैंडल्स लेने काफी कमफोरिबल है और यह मझे कॉस्ट पढ़ रहे हैं 38 डॉलर के तो मेरी शॉपिंग कम्प्लीट हो चुकि है इंडिया के लिए आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो आप जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए कमेंच कर दीजिए और हां मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत कर दो क्या बाया